दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम दो क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे कि ट्रांसफॉर्मर की रेटिंग kva में क्यों होती है, दूसरा मोटर की रेटिंग किलोवाट में क्यों होती है। हज़ार kva का ट्रांसफॉर्मर है, ठीक है, एक हज़ार kva का हमारे पास ट्रांसफॉर्मर है तो वो कितना किलोवाट का है, ठीक है। थोड़ा अलग क्वेश्चन है, थोड़ा यानी हटके क्वेश्चन है, तो पर इसका आंसर क्या है। तो दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि एक हज़ार अगर kva का ट्रांसफॉर्मर है, ठीक है, तो उसका किलोवाट जो हुआ ना, अगर आपका Power factor के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर हमारा Power factor 0.8 है या हमारा Power factor 1 है, आपको पहले ये चीज़ पता करनी पड़ेगी हमारा Power factor क्या है। तो अगर जैसे हमको पता चला हमारा Power factor 1 है, तो हमारा जो एक हज़ार kva का जो ट्रांसफॉर्मर हुआ तो हम उसको 1 से मल्टीप्लाई कर देंगे ना, तो वो जो आया वैल्यू वो आई हमारा किलोवाट। तो मतलब इतना सा फ़र्क होता है हमारा kva और किलोवाट के अंदर। दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको एग्जाम्पल बताऊं, जैसे एक हज़ार kva का ट्रांसफॉर्मर है और अगर हमने Power factor माना 0.8 हमारा, तो हमारा जो किलोवाट हो गया ना वो हमारा 800 किलोवाट आया। दोस्तों ये फ़र्क होता है हमारा kva और किलोवाट में। अब दोस्तों इससे आपको ये पता चलेगा कि ट्रांसफॉर्मर की रेटिंग kva में क्यों होती है और मोटर की रेटिंग किलोवाट में क्यों होती है। तो दोस्तों ऐसा होता है ना दोस्तों, हमारा जो kva kva पूरा का पूरा टोटल जो होता है उसके अंदर Power factor नाम का कोई शब्द ही नहीं होता। जो किलोवाट के अंदर होता है वो पूरा डिपेंड करता है हमारा Power factor को लेके। तो दोस्तों हमारे क्या लोड भी ऐसे तीन टाइप के होते हैं, एक होता है कैपेसिटिव, एक होता है रेजिस्टिव, दोस्तों मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में बताता जाऊंगा साथ साथ, और एक होता है इंडक्टिव, ठीक है। दोस्तों रेजिस्टिव लोड जो हुआ इसका Power factor हमेशा 1 होता है। इंडक्टिव लोड के अंदर हमारा Power factor कम ज़्यादा होता रहता है, क्योंकि दोस्तों रेजिस्टिव लोड जो होते हैं, रेजिस्टिव लोड का मैं आपको एक एग्जांपल बताऊं तो जितने भी हमारे उपकरण हैं, जैसे हमारे हीटर हुआ या हमारे जो लैंप हुए, बल्ब हुए घरों के अंदर, दोस्तों ये जितने भी हुए ना, जो भी हमारे गर्म हो रहे हैं, जो भी हमारे गर्म होके हमारी बिजली को खर्च कर रहे हैं, बिजली की खपत कर रहे हैं गर्म होके, जैसे हमारा हीटर है, प्रेस है, लैंप है, ये सब हमारे रजिस्टिव लोड में आएंगे, ठीक है। इनका Power factor हमेशा 1 रहता है। कैपेसिटिव लोड, कैपेसिटिव हम उस समय यूज करते हैं जब हमारे जो इंडक्टिव लोड जो होता है ना, इंडक्टिव लोड ज़्यादा बढ़ जाता है, उस समय हम कैपेसिटिव यूज करते हैं। तो दोस्तों इसके ऊपर तो अलग वीडियो बनाएंगे, वो ज़्यादा सही रहेगा। तो दोस्तों हमारा जो Power factor जो कम होता है वो हमारा इंडक्टिव लोड के कारण होता है। तो इंडक्टिव लोड के अंदर क्या होता है दोस्तों, हमारा जो होता है मैग्नेटिक फील्ड का खेल होता है पूरा, यानी हमारी जो भी चीज़ें चलती है वो हमारे मैग्नेट के थ्रू चलती है। जैसे हमारी मोटर हुई या फिर जो हमारे मैग्नेट के थ्रू चल रहा है वो हमारे इंडक्टिव लोड में है। तो दोस्तों जो हमारा जो मैन्युफैक्चर जो होता है, जो हमारे जिसने हमारे ट्रांसफॉर्मर का निर्माण करा, जैसे आपने हमारे ट्रांसफॉर्मर का निर्माण करा, तो दोस्तों आपको ये चीज़ नहीं पता कि हमारे इलेक्ट्रिकल में भी लोड दो तीन टाइप के हैं ना, तो आपको ये चीज़ तो नहीं पता ना कि हम मैं कौन सा लोड यूज करूंगा। जैसे आपने मेरे को सेल करा ट्रांसफॉर्मर, तो आपको ये चीज़ नहीं पता थी कि मैं रेजिस्टिव लोड लगाऊंगा, कैपेसिटिव लोड लगाऊंगा, इंडक्टिव लगाऊंगा। अगर आपको ये चीज़ पता होती या मैं आपको पहले ही बता देता कि मैं सारा का सारा यूज इंडक्टिव लोड करूँगा, तो भी आप मुझे नहीं बता पाते, तो भी आप मुझे रेटिंग kva में देते। तो दोस्तों इसके पीछे दूसरा रीजन जो है वो एक और रीजन ये है कि हमारे ट्रांसफॉर्मर के अंदर भी दो लॉसेस होते हैं, क्योंकि ट्रांसफॉर्मर जो खुद है वो एक ट्रांसफॉर्मर खुद एक इंडक्टिव उपकरण है और दोस्तों ये खुद हमारा यानी मैग्नेट के ऊपर काम करता है, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के ऊपर काम करता है। तो इसके अंदर भी हमारे दो लॉसेस होते हैं, एक होता है आयरन लॉस और सेकंड जो होता है वो होता है कॉपर लॉस, ठीक है। आयरन लॉस मैं बताऊं आपको क्या होता है दोस्तों, जैसे ये हमारे एक ट्रांसफॉर्मर की कोर है, कोर का मतलब हमारा एक आपकी तरह का लोहे की कुछ भी पत्ती समझ लो या एक स्टील की आप कुछ भी चीज़ समझ लो, यानी एक वर्गाकार चीज़ है, ठीक है। मैंने इधर एक वाइंडिंग लपेट दी, यानी एक तार को घुमा घुमा के लपेट दिया तो वो वाइंडिंग कहलाएगी, तो मैंने उसको लपेट दिया। अब दोस्तों क्या होता है ना, हमारा जो एसी जो करंट होता है, जैसे ये तार है सीधा, इस तार के चारों तरफ हमारे मैग्नेटिक फील्ड घूमती रहती है, यानी हमको वो दिखती नहीं है, वो विजिबल नहीं होती, पर वो दोस्तों वो हमारा जो एसी करंट जो है उसके अंदर चलती है आसपास। तो दोस्तों जब भी हम उसको वाइंडिंग कर देते हैं ना उस लोहे के डंडी पे, तो दोस्तों वो उस पर कर देता है कोर पे, तो क्या उसके चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड जो होती है वो हमारी जो ये स्टील की जो लोहे की जो पत्ती होती है इसके अंदर चले जाती है, ठीक है, इस कोर में चले जाती है। इसको जो बोलते हैं हम कोर, कोर बोलते हैं, आयरन कोर, तो इसके अंदर चले जाती है, ठीक है। तो इसके अंदर चले जाती है और फिर बाद में हम इधर और एक और वाइंडिंग कर देते हैं और इस पर हम लोड कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है, इस पर हम लोड कनेक्ट कर देते हैं। तो दोस्तों क्या होता है ना, अब देखो आयरन लॉस का मतलब हुआ जब भी हमारा कुछ मैग्नेटिक फील्ड, देखो हमारी मैग्नेटिक फील्ड इधर से इधर चली गई तो मैग्नेटिक फील्ड इधर से यानी हमारी जो वाइंडिंग है वाइंडिंग से हमारी कोर के अंदर गई ना, तो कोर के अंदर जाते टाइम कुछ ना कुछ लॉस तो हुआ होगा ना, क्योंकि देखो एक मैग्नेट की जो हमको चीज़ विजिबल नहीं हो रही तो वो इधर से इधर ट्रांसफ़र हो रही है और इसके अंदर घूम रही है, तो दोस्तों कुछ ना कुछ तो लॉसेस होंगे उसके अंदर। कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ नहीं हो सकती, तो उसके अंदर जो लॉसेस होंगे वो लॉसेस पूरा डिपेंड करता है जो हम इधर लोड कनेक्ट कर रहे हैं उसके ऊपर, क्योंकि अगर हमने इस पर लोड ज़्यादा कनेक्ट करा तो हमारे लॉसेस भी बढ़ेंगे, लोड कम करा तो हमारे लॉसेस भी घटेंगे। तो दोस्तों ये लॉसेस भी हमारे फिक्स नहीं होते कि हमारा ट्रांसफॉर्मर के अंदर जो लॉसेस होगा, आयरन लॉस होगा या कॉपर लॉस होगा, वो कितना परसेंट रहेगा और कितना परसेंट कंटिन्यू रहेगा, वो चीज़ कभी फिक्स नहीं होती। और कॉपर लॉस जो होता है वो हमारे वाइंडिंग के ऊपर होता है, वाइंडिंग के रेजिस्टेंस के ऊपर, क्योंकि वाइंडिंग हमारी धीरे धीरे समय के साथ गर्म होती है। अगर हम इस पर ज़्यादा लोड कनेक्ट कर देते हैं तो हमारी वाइंडिंग गर्म होती है, तो वो गर्म होने के कारण हमारे लॉसेज भी घटते बढ़ते रहते हैं। तो दोस्तों ये चीज़ के ऊपर हमारा ट्रांसफॉर्मर की रेटिंग हम kva में करते हैं, क्योंकि हमको Power factor का नहीं पता होता। और सेकेंड चीज़ जो हमारे जो दो लॉसेस होते हैं, आयरन लॉस और कॉपर लॉस, वो फिक्स नहीं होता है, वो हमारे लोड के साथ वेरी कर रहे होते हैं, यानी चेंज हो रहे होते हैं। दूसरी चीज़ हमारी मोटर की रेटिंग किलोवाट में क्यों होती है, तो दोस्तों मोटर की रेटिंग किलोवाट में होने का मतलब इसलिए होता है क्योंकि देखो दोस्तों हमारा जो मोटर है, तो मोटर के अंदर हम क्या है, मोटर क्या है, आउटपुट क्या निकाल रहा है, हमारा मैकेनिकल एनर्जी निकाल रहा है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी तो निकाल नहीं रहा है कि उसको हम दो तीन जगह यूज ले सकते हो और अलग अलग तरह से यूज लेंगे, तो आउटपुट तो मैकेनिकल एनर्जी निकाल रहा है और मैकेनिकल एनर्जी निकाल रहा है तो हमको ये चीज़ पता है उस पर क्या चीज़ कनेक्ट होगी और वो कितना एम्पेयर लेगी, और हमको ये भी पता है कि हम उसके अंदर कितने वोल्टेज देंगे, कितना एम्पियर निकलेगा, यानी हमको टोटल सारी चीज़ें पता होती है मोटर मैन्युफैक्चर को। तो इसलिए जो मोटर की रेटिंग होती है वो किलोवाट में होती है और ट्रांसफॉर्मर की रेटिंग kva में जो क्वेश्चन बहुत ही उठता है इंटरव्यू के अंदर, शायद अब आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन रह गया हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हो सकता है मेरे से भी इस वीडियो के अंदर कमियाँ रही हो तो आप मुझे सुझाव भी दीजिए, और आपको ऐसे वीडियोस और चाहिए तो भी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। इलेक्ट्रिकल की वीडियोस Hindi में देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।